Welcome to weekly market analysis video. इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं नेक्स्ट वीक मार्केट का डायरेक्शन क्या हो सकता है। मंडे को आप nifty banknifty को इंट्राडे में किस तरीके से ट्रेड करोगे, ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है, सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहली बार हमारे साथ ऐसा हुआ कि दो दिन हमने जो है कंटिन्यूसली एनालिसिस वीडियो अपलोड नहीं किया अपने चैनल पे। लास्ट थर्सडे को और फ्राइडे का दो दिन का जो एनालिसिस वीडियो था बेसिकली मैं अपलोड नहीं कर पाया था। मैं किसी काम में बिजी था, आउट ऑफ टाउन था, घर पे नहीं था, इसकी वजह से मैं अपलोड नहीं कर पाया था। So I am sorry for that. And चलिए अभी बीच में कोई भी, फिर से मैं कोशिश करूंगा बीच में कोई गैप ना हो, हम कंटिन्यूसली जो अपना काम है वो करते रहें, ठीक है। तो चलिए अभी हम बात करेंगे, सबसे पहले banknifty का एनालिसिस करेंगे। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने फ्री टेलीग्राम चैनल बना रखा है। काफ़ी सारे दोस्त इस वीडियो को एवरीडे देखते हैं लेकिन उन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। एंड दूसरा बात, जिन दोस्तों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो सर्च करो trading heist, लिंक आपको बायो मिल जाएगी। लाइव मार्केट के दौरान कोई भी ट्रेड होता है तो यहाँ पर मैं शेयर करता हूँ। कल भी मैंने आप लोगों के साथ एक banknifty में ट्रेड शेयर किया था, पुट साइड काफ़ी अच्छी एंट्री मिली और काफ़ी अच्छा टारगेट आपको मिल चुका था, ठीक है। एक ही ट्रेड मैंने शेयर किया था। तो जिन दोस्तों ने नहीं ज्वाइन किया इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो दोस्त मेरे कंटिन्यूसली trading में लॉसेस कर रहे हैं, आप लोगों के लिए मैंने स्पेशली Intraday Advance Course बना रखा है। जो दोस्त मेरे कंटिन्यूसली लॉसेस होते जा रहे हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है मार्केट में उनको क्यों लॉसेस हो रहा है या फिर किस तरीके से वो अपने लॉसेस को रिकवर करेंगे, तो एक सिंपल सा मेरा आंसर रहता है ज़्यादातर लोगों को कि भैया जब तक आप trading को सीखोगे नहीं तब तक पैसा नहीं बनेगा मार्केट से। trading से पैसा कमाना तो पहले trading को समझना होगा, सीखना होगा, then उसके बाद जब आप trading करोगे डेफिनेटली मार्केट में पैसा बनने वाला है, ठीक है। तो ये स्पेशली ये कोर्स आप ही के लिए बना रखा है ताकि इसको देखो, सीखो, समझो और आप इससे trading से कंटिन्यूसली कंसिस्टेंसी के साथ पैसा कमा पाओ, ठीक है। कोर्स की ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हो, अदरवाइज कोर्स की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से डायरेक्टली वेबसाइट पे जाके इसको ज्वाइन कर सकते हो और लर्निंग अपनी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। चलिए अभी हम बात करेंगे banknifty की बात करेंगे, वीकली टाइम फ्रेम का एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले बड़े टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो अभी जब तक मैंने आपको बता रखा है इस चैनल में मार्केट ट्रेड कर रहा है तब तक मार्केट जो है वॉलेटाइल मार्केट रहने वाला है, प्लस जो है एक रेंज के बीच में ही ट्रेड करेगा। ये चीज़ तो क्लियर, ये चीज़ मैं आपको काफ़ी टाइम से बता रहा हूँ। एंड अभी लास्ट वीक की कैंडल अगर मैं बात करूँ तो मार्केट देख सकते हो यहाँ पर एक रेड कैंडल के साथ मार्केट ने क्लोज किया और बीच में उसमें एक दिन का हॉलीडे था, होली, होली का, ठीक है, तो उसकी वजह से ये वीक भी छोटा रहा था। अभी हम बात करें यहाँ पर सिंपली अगर आप देखोगे वीकली टाइम फ्रेम पर तो हमको एक रेड कैंडल के साथ ने मार्केट यहाँ पर क्लोज किया है, तो कहीं ना कहीं मार्केट में सेलिंग एरिया दिख रहा है। बेसिकली ये सेलिंग एरिया नहीं कह सकते, मैंने आपको पहले ही बताया ये एक चैनल के बीच में ट्रेड करा है, यानी कि एक वॉलेटाइल मार्केट है जहां पर मार्केट ऊपर जाएगा नीचे आएगा ऊपर जाएगा नीचे आएगा, इस तरीके से रहेगा, ठीक है। बट कहीं ना कहीं स्टिल अगर आप देखोगे तो ये जो एरिया है अभी हम हमारे लिए एक बेस बन रहा है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह ये काम कर रहा है। चालीस हजार उनचालीस हज़ार पाँच सौ का एरिया आप मान के चलो राउंड लेवल नंबर है, इसी के आसपास लास्ट टाइम भी प्राइस यहाँ पर आई, लेकिन इसको ब्रेक किए बिना ही ऊपर की तरफ चला गया, ठीक है। अभी नेक्स्ट वीक क्या कर सकता है मार्केट, अगर इस हफ्ते पॉजिटिव रहता है और फिर से यहाँ पर आकर कहीं इस तरीके की ग्रीन कैंडल के साथ क्लोज करेगा तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है। फिर आने वाले टाइम के अंदर हमको ये 42,000 का लेवल ये ब्रेक होता हुआ नजर आएगा और जब ये लेवल ब्रेक होगा इसके ऊपर मार्केट कंटिन्यूसली पॉजिटिव मोमेंटम में आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। I hope कि ये पॉइंट क्लियर है जो कि मैं आपको काफी टाइम से बता रहा था। 42,000 एक राउंड लेवल नंबर है, साइकोलॉजिकल नंबर है, इसके ऊपर निकलने दो मार्केट, उसके बाद ही पॉजिटिव सेंटीमेंट में कन्वर्ट होगा, उससे पहले सिर्फ वॉलेटिलिटी क्रिएट कर रहा है। चलिए अभी हम बात कर लेंगे डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देख लेते हैं मार्केट को डेली टाइम फ्रेम पर क्या कर रहा है। एंड डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे जैसा कि मैंने आपको बताया था ये रेजिस्टेंस एरिया इस बार यहाँ पर ज़्यादा टाइम पास नहीं करेगा। ये चीज़ तो आपको मैंने पहले भी बताई थी लास्ट, लास्ट डे जब यहाँ पर मैंने एनालिसिस किया था तब मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ पर एक शूटिंग स्टार बना था, इसको गिरना तो स्पीड में गिरेगा। दो दिन यहाँ पर थोड़ा सा होल्ड करने, एक दिन होल्ड करने की कोशिश की, लेकिन अननेसेसरी कोई न्यूज़ वगैरह होगी, मुझे नहीं पता था क्या हुआ था, उसकी वजह से मार्केट बहुत बड़ा एक गैप डाउन ओपन हुआ, मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, देन उसके बाद एक रेड कैंडल के साथ इसने क्लोज किया। तो अब कहीं ना कहीं ये पूरा मार्केट में एक गैप आ चुका है, तो अब मार्केट कहीं ना कहीं फिर से यहाँ से यहाँ कहीं से रिवर्स करके ये गैप फिल करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं फिर से मार्केट जो है रिवर्स करेगा ही करेगा। और यहाँ पर देखें तो बेसिकली हम फिर से एक सपोर्ट एरिया के आसपास आ चुके हैं। तो यहाँ पर राउंड लेवल नंबर क्या है, 40,000। तो आप मान के चलो 40,000 का एरिया स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसको लेवल ब्रेक नहीं करेगी। जहां तक मार्केट मुझे दिख रहा है 40,000 का लेवल मार्केट ब्रेक नहीं करना चाहिए, उससे पहले यहाँ का इसे एक दो दिन वेट करे या फिर डायरेक्टली यहाँ से इस तरीके से रिवर्स कर सकता है, ठीक है। और जब इस ट्रेंड लाइन का यहाँ से अपसाइड ब्रेकआउट देगा तब मार्केट में ये 42,000 का जो लेवल मैंने बता रखा है, ये लेवल जब ब्रेक करेगा इसके ऊपर मार्केट में बड़ा मोमेंटम आने वाला है, ठीक है। चलिए 15 मिनट टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देख लेते हैं इंट्राडे में आप किस तरीके से प्लान करोगे, कौन सा लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड किस तरीके से बाय सेल करना है वो चीज़ हम समझ लेते हैं, ठीक है। सारे लेवल्स मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपली मंडे के लिए आपका क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए वो हम देख लेते हैं। देखो सिंपली आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, लास्ट डे मार्केट देख सकते हो गैप डाउन ओपन हुआ, दो कैंडल काफी ज्यादा रेड बना, उसके बाद कहीं ना कहीं मार्केट जो है रेंज के बीच में फंसा रह गया, एक कंसोलिडेट किया है, ठीक है। तो आपका सिंपली प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, मार्केट यदि इस रेंज के बीच में ओपन होता है, यानी कि मान के चलो 40,400 से लगाकर 40,600, इस 200 पॉइंट की रेंज के बीच में यदि मार्केट मंडे को ओपन होता है, देन उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा टाइम पास करने के बाद यदि 600 का लेवल ब्रेक करता है, ठीक है, इसके ब्रेकआउट के बाद आप यहाँ का ही इस जोन के ऊपर देख सकते हो, ये जो स्ट्रॉन्ग यहाँ पर वीक रिजेक्शन दिख रहा है, तो इसके ऊपर जब निकलेगा मार्केट, ये मान के चलो 40,650 का एरिया, ठीक है, 600 का राउंड लेवल नंबर है, ये क्रॉस करने दो, इसके ऊपर थोड़ा सस्टेन करने दो, देन 650 के ऊपर आप बाय के लिए कहीं ना कहीं प्लान कर सकते हो। पहला टारगेट 700, सेकंड टारगेट 800, बाकी ये दोनों मेजर जो टारगेट आपका रहने वाला है वो 800 से लगाकर जो लास्ट डे का हाई है ये हमारे लिए मेजर रेजिस्टेंस है, तो ये आपका टारगेट पॉइंट होने वाला है मंडे के लिए, यानी कि 40,800 से 845 या फिर 850 का जो राउंड लेवल नंबर है ये वाला, तो ये आपका टारगेट लेवल होने वाला है। ये ब्रेक करेगा तो इसके ऊपर फिर मेजर और भी मोमेंटम होगा, ठीक है।
चलिए मैं इसको फिर से एडजस्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर 700 का लेवल है, ऑल राइट, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेंगे यहाँ पर नीचे में सेकंड अगर मैं बात करूँ वो है नीचे की तरफ सेल साइड मार्केट में किस तरीके से ट्रेड करोगे। मार्केट जैसा कि मैंने आपको बताया इसी रेंज के बीच में ओपन होता है, देन ओपन होने के बाद एक सेकंड में इसको सही से सेट कर लेता हूँ, ऑल राइट, ठीक है। तो मंडे मंडे को मार्केट यदि साइडवेज ओपन होने के बाद इस लेवल को ब्रेक करता है, ठीक है, इस लेवल को यानी कि यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद अगर इस डे का लो ब्रेक करता है तो इसके ब्रेकडाउन पर हम पुट बाय कर सकते हैं। राउंड लेवल नंबर क्या है, चालीस हज़ार चार सौ, चार सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा और डे का लो जैसे क्रॉस करेगा तो इसके ब्रेकडाउन पर हम पुट बाय कर सकते हैं। आपका टारगेट जो मेजरली रहने वाला है चालीस हज़ार दो सौ का लेवल मेजर टारगेट रहने वाला है। मेजर टारगेट अगर चालीस हज़ार दो सौ का लेवल यदि आपको मिल जाता है देन उसके बाद जो नेक्स्ट आपका टारगेट रह सकता है वो है चालीस हज़ार पिचहत्तर का टारगेट या फिर चालीस हज़ार एक सौ का टारगेट, ठीक है। चालीस हज़ार एक सौ से एक सौ चालीस हज़ार एक सौ से चालीस हज़ार पिचहत्तर का टारगेट आप यहाँ तक का ये प्लान कर सकते हो, ठीक है, अगर ये टारगेट आपको मिल जाता है तो, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेंगे nifty के बारे में। nifty का सबसे पहले मैं वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, बड़े टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं मार्केट क्या कर रहा है, देन उसके बाद हम छोटे टाइम फ्रेम पर इंट्राडे में देखेंगे, ठीक है। मार्केट को अगर देखोगे वीकली टाइम फ्रेम पर तो डेफिनेटली मार्केट में एक रेड कैंडल बनती हुई नजर आई है और मार्केट सिंपली देखें तो कंसोलिडेट कर रहा है, एक रेंज के बीच में ही ट्रेड कर रहा है। इस तरीके से अगर आप थोड़ा सा समझोगे मार्केट को तो मार्केट अभी रेंज के बीच में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट है, प्लस एक चैनल के बीच में ट्रेड कर रहा है, तो इस रेंज के बीच में ज़्यादा कुछ आपको मिलने नहीं वाला है। फॉर द जैसे हम एक बड़े टारगेट जो प्लान करते हैं कि मार्केट अपसाइड इतना बड़ा टारगेट देगा, डाउन साइड इतना बड़ा, वो टारगेट नहीं मिलेगा क्योंकि मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, अपने आप को रेंज के बीच में सिर्फ टाइम पास कर रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर आपको स्कैल्पिंग बढ़िया रहती है या फिर छोटे छोटे टारगेट जो आपको इंट्राडे में दिखते हैं वो काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं, लेकिन मेजरली जो यहाँ से बड़े बड़े जो स्विंग वाले या जो टारगेट होते हैं ये टारगेट नहीं अचीव होते हैं जनरली, ठीक है। जब भी ये लेवल ब्रेक करेगा, जब भी इस चैनल को मार्केट बाहर निकालेगा, तभी मार्केट में बड़ा मोमेंटम होगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि 18,000 राउंड लेवल नंबर है, 18,000 के ऊपर निकलने तो मार्केट इसके ऊपर एक रॉकेट बन जाएगा, बड़ी तेजी इसके ऊपर ही होगी, ठीक है। उससे पहले मार्केट में कुछ नहीं होने वाला है, सिर्फ टाइम पास होगा, स्लो एंड स्टडी ऊपर नीचे होता रहेगा, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेंगे 50 मिनट टाइम फ्रेम के सॉरी डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देख लेते हैं मार्केट को nifty क्या कर रहा है। एंड यहाँ पर देखोगे तो कहीं ना कहीं मार्केट जो है लास्ट फ्राइडे को देख सकते हो काफ़ी बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ, यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी बड़ा गैप डाउन हुआ। देन उसके बाद जो है मार्केट नीचे आया, कहीं ना कहीं ये जो फिर से हम देखें तो ये कहीं ना कहीं सपोर्ट एरिया आ चुका है, यानी कि सत्रह हज़ार का लेवल मान के चलो, सत्रह हज़ार पाँच सौ का एरिया, सॉरी सत्रह हज़ार तीन सौ का एरिया जो कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है, ठीक है। तो यहीं पर प्राइस ने एक डेली टाइम फ्रेम पर देखे तो एक हैमर हमको बनती हुई नजर आ रही है, ठीक है। तो मार्केट कहीं ना कहीं फिर से यहाँ पर एक गैप, यहाँ पर एक गैप बन गया, तो ये गैप पेंडिंग है, तो अब ये गैप फिल करने की मार्केट कहीं ना कहीं कोशिश करने वाला है। तो सिंपली हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा, मेजरली ये जो हैमर बना है इसके हैमर का हाई ब्रेक हुआ तो इसके ऊपर एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम आ सकता है जो कि मार्केट को जो गैप फिल करने के लिए ऊपर की तरफ लेके आएगा, ठीक है। बीच में राउंड लेवल नंबर को है सत्रह हज़ार पाँच सौ, तो ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला, तो ये लेवल जब ब्रेक होगा तो इसके ऊपर सिक्स हंड्रेड का टारगेट आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। चलिए ये तो हो गया हैमर डेली टाइम फ्रेम पर बनाया तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव सेंटीमेंट फिर से कन्वर्ट, पॉजिटिव सेंटीमेंट में मार्केट कन्वर्ट हो सकता है। चलिए फिफ्टीन मिनट पर देख लेते हैं आपका इंट्राडे में क्या प्लान होगा, मंडे को किस तरीके से आप ट्रेड करोगे वो हम समझ लेते हैं, ठीक है।
एंड यहाँ पर देखो सारे लेवल्स में ऑलरेडी मार्क कर चुका हूँ, तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा। सिंपली हम देखेंगे तो आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, सत्रह हज़ार चार सौ अब चालीस के ऊपर, ठीक है, सत्रह हज़ार चार सौ चालीस का एरिया, पैंतीस से चालीस का एरिया स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया होने वाला है। देखो लास्ट डे मार्केट क्या हुआ, नीचे तो आया, फिर end of the day market high level के आसपास कंसोलिडेट किया है काफ़ी दिन पर, यानी कि मॉर्निंग के एक घंटे में नीचे हो गया, ऊपर हो गया, उसके बाद एक घंटे के बाद देखोगे मार्केट कंटिन्यूसली इसी रेंज के बीच में ट्रेड करता रहा है, ठीक है। तो दिन भर में कुछ भी पैसा नहीं मिला है। तो सिंपली आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, मार्केट यदि इस रेंज के बीच में ओपन होता है, यानी कि सत्रह हज़ार तीन सौ सत्तर से लगाकर सत्रह हज़ार चार सौ चालीस, चार सौ तीस की रेंज के बीच में, ठीक है, तो इस रेंज के बीच में ओपन होता है। देन उसके बाद यदि इस सत्रह हज़ार चार सौ चालीस का लेवल ब्रेक करता है तो इसके ऊपर हम बाय कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको समझने वाली, पहली बात तो ये डे का हाई, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि मार्केट क्या हो सकता है यहाँ से टच करते जैसे डे का हाई टच करते ही मार्केट जो है यहाँ से फिर से नीचे की तरफ भी आ सकता है। तो ये थोड़ा सा आपको क्वांटिटी कम रखनी है, ठीक है, क्योंकि डे का हाई निकाल देगा तो इसके ऊपर फिर ये और कंटिन्यू करेगा। तो डे का हाई लगभग मान के चलो कितना होगा, चालीस हज़ार चार सौ पचास के, सॉरी सत्रह हज़ार चार सौ पचास के आसपास होगा। तो आप मान के चलो डे का हाई निकालेगा तो इसके ऊपर और भी यह मोमेंटम कंटिन्यू होगा, बल्कि हम एंट्री यहाँ पर ले सकते हैं, कुछ क्वांटिटी यहाँ पर ले सकते हैं, कुछ क्वांटिटी डे के हाई के ब्रेकआउट पर ले सकते हैं, ठीक है। फिर टारगेट क्या लेके चलना है, सत्रह हज़ार पाँच सौ का टारगेट आपको लेके चलना है, ये टारगेट अचीव होगा एंड इस टारगेट के बाद डिसाइड करेगा मार्केट को उसको ऊपर जाना है या फिर नीचे जाना है, ठीक है। इसी तरीके से मैं सेल साइड बात करूँ, इसी रेंज के बीच में ओपन होने के बाद मार्केट जो पहली कैंडल रेट बनाकर जो है लगभग मान के चलो सत्रह हज़ार तीन सौ सत्तर का एरिया है, ठीक है। सत्रह हज़ार तीन सौ सत्तर के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो इसके नीचे हम पुट बाय कर सकते हैं। पहला टारगेट आप मान के चलो डे का लो, ठीक है, ये जो प्राइस ने डे का लो लगाया यानी कि सत्रह हज़ार तीन सौ, तीन सौ बीस के आसपास या पच्चीस के आसपास जो भी इसने डे का लो बनाया तो ये आपका पहला टारगेट रहने वाला है। बाकी जो मेजरली टारगेट रहेगा वो है सत्रह हज़ार तीन सौ के आसपास का टारगेट आप प्लान कर सकते हो। अगर डे का लो क्रॉस करता है तो सत्रह हज़ार तीन सौ आपका नेक्स्ट टारगेट होगा। बाकी सत्रह हज़ार तीन सौ लेवल यदि मार्केट होल्ड नहीं करता और बड़ी गिरावट अगर मार्केट में मंडे को होती है तो वो आपका टारगेट रह सकता है नेक्स्ट टारगेट सत्रह हज़ार दो सौ पचपन के आसपास, ठीक है, सत्रह हज़ार दो सौ पचपन नेक्स्ट टारगेट हो सकता है। आई होप कि क्लियर है किस तरीके से nifty को ट्रेड करना, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, सिंपल तरीके से हमको चीज़ों को प्लान करना, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करोगे तो कभी भी पैसा नहीं बनेगा, ठीक है। चलिए स्टॉक को देख लेते हैं कौन सा स्टॉक है जिनको कल आप मंडे को इंट्राडे में ट्रेड करोगे, ट्रेड का लॉजिक है वो भी हम समझ लेते हैं। पहला स्टॉक मुझे दिख रहा है गेल इंडिया, ठीक है। गेल इंडिया लिमिटेड को देखोगे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट जो है पहले नीचे आने की कोशिश किया, नीचे आते ही तुरंत ही रिवर्स कर गया। तो अगर मार्केट ये जो रेड कैंडल बनी इसका डे लो यानी कि लास्ट ग्रीन कैंडल का डे हाई और इस, इस आ, ये जो रेड कैंडल बनी इसका डे हाई, ठीक है, दोनों में सॉरी डे हाई निकालना है। अगर मान लीजिए इसका डे हाई यहाँ से निकालता है तो एक बड़ा मोमेंटम इस स्टॉक के अंदर आ सकता है। तो इस स्टॉक को अपनी बाय लिस्ट में रख सकते हैं, जैसे डे का हाई ब्रेक करेगा जिसके ऊपर हम बाय के लिए प्लान कर सकते हैं। मार्केट यदि बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन हो जाए तो इग्नोर करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की बात करो, एक स्टॉक मुझे अच्छा दिख रहा है सेल के लिए, वो है यहाँ पर चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट, ठीक है।
इस स्टॉक को देखोगे तो काफ़ी अच्छे लेवल के आसपास देख सकते हो मार्केट जो कंटिन्यूसली इस लेवल के ऊपर सपोर्ट ले रहा है। तो ये लेवल यदि ब्रेकडाउन होता है तो इसके नीचे मार्केट में बड़ी गिरावट आ सकती है। तो सिंपली हम प्लान करेंगे कि मार्केट यदि साइडवेज ओपन होने के बाद यहाँ पर सिंपली डे का लो या फिर 748 का लेवल यदि ब्रेक करता है, 48 का लेवल, तो इसके ब्रेकडाउन पर हम जो है सेल कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी गिरावट इस स्टॉक के अंदर आ सकती है, तो इस स्टॉक को अपनी सेल लिस्ट में रख सकते हो। I hope कि क्लियर है किस तरीके से nifty banknifty को ट्रेड करना है और किस तरीके से स्टॉक को ट्रेड करना है। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो इसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको लाइव मार्केट के दौरान मैं शेयर करता रहता हूँ, बहुत सारे ट्रेड यहाँ पर शेयर करता हूँ, ठीक है। एंड जो दोस्त मेरे कंटिन्यूसली लॉसेस कर रहे हैं तो भैया पहले trading को थोड़ा बंद कर दो, पहले trading को सीख लो। सीखोगे तो पैसा बनेगा, नहीं सीखोगे तो मार्केट में कुछ नहीं होने वाला है, एक दिन आपका सारा कैपिटल जीरो हो जाएगा। तो वो गलतियां मत करो जो गलतियां पिछले कु-, पि-, आ, कुछ लोग कर चुके हैं या फिर मैं भी कर चुका हूँ, वो गलती मत करो। आपको पहले trading सीखना है, सीखने के बाद trading स्टार्ट करोगे, you will definitely make money, ठीक है। एंड, uh, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिल-, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.